नितीज कुमार का सपत ग्रहन समारो संपन हो गया लेकिन सबसे बड़ा सवाल आज की तारीक में ये है कि क्या नरिंदर मोदी जी ने ये वाकई बहुत महंगा सोधा कर लिया और क्या नितीज कुमार अब बीजेपी की भी अपनी तो छोड़िये बीजेपी की भी लुटिया डुबोने जा रहे है और इसके कई बड़े कारण है जो एक एक करके मैं आपके सामने रखूँगा यहां पट्रा में बिहार में मैं मौझूद हूँ कल जो कुछ हुआ राजभावन के अंदर वो तो मैंने देखा ही लेकिन उसके बवजूद यहां की आबो हवा में जो कुछ महसूस कर पा रहा हूँ यहां की राज़निती को जो कुछ पढ़ पा रहा हूँ वो मैं आपके सामने रखूँगा और क्या बड़े ऐसे कारण है जिसकी वज़े से साफ तोर पर यह कहा जा सकता है कि कहीं न कहीं नरिंदर मोदी जी ने महंगा सोदा कर लिया देखिए बिलकुल साफ है लोग इस बात को खुल करके कह रहे हैं कि नितिश कुमार ने दबाओ में आकर के समझोता किया है पहला जो कारण है वो यही आम तोर पर लोग बता रहे हैं कि सरकार आसानी से चल रही थी, आराम से चल रही थी, नोक्रियों की बात हो रही थी, रुजगार की बात हो रही थी, गरीबों को पैसा देने की बात हो रही थी, जातिय जंगरना की बात हो रही थी, आरक्षन की बात हो रही थी यानि नितीज कुमार का और तिजस्वी आदव का जो एक वोट बेंक है उनकी जो राजनिती की जो धुरी रही है उस धुरी पर काम हो रहा था और कहीं से कोई बड़ा जो है वो उलट फेर देखने को नहीं मिल रहा था और यही एक बड़ी वज़े है कि नितीज कुमार भी इस्तिफा देते वक्त इधर उधर घूमते रहे लेकिन कोई बड़ी वज़े नहीं बता पाए अब नितीज कुमार के खेमे की तरफ से कभी राम मंदिर को लेकर के चीजे थोड़ी थोड़ी आगे करके दिखाई जा रही है कि ये वज़े थी कभी जो है वो नरेंदर मोदी का नाम आगे करके दिखाय जा रहा है कभी कॉंग्रेस को कोसा जा रहा है कॉंग्रेस पर ताने मारे जा रहे है लेकिन कोई बड़ी वज़े कि आप सरकार में सबसे बड़े पार्टनर और आप से भी बड़े पार्टनर तिजस्वी आदव के साथ में क्या कोई आपको दिक्कत थी और दूसरी तरफ तिजस्वी कह रहे हैं कि ये हमारे आधरनिये थे, आधरनिये हैं और आधरनिये रहें के अब पहली बड़ी वज़े, पहली बड़ी कारण तो यही है कि नरिंदर मोदी का ये महंगा सोधा हो गया जिसको कहा जा सकता है वो ये कि नरिंदर मोदी जी अगर अकेले भी अगर बीजेपी अपने सयोगी पार्टनर के साथ में जिस तरह से उपेंदर कुस्वा है, चिराग पासवान है, जितनरा मांजी है इन सब के साथ में भी अगर चुनाव लड़ती बीजेपी दोजार चोबिस का, तो बहुत अत्तक जो है वो ये कहा जा सकता था कि ठिक ठाक पोजिशन में रहती बीजेपी और अब जब बीजेपी लोट करके दोबारा वापसी आई है, तो नितियस कुमार के साथ आने से उनको क्या नुकसान होगा और क्या फाइदा होगा, इसका तो समय जवाब देगा, लेकिन अभी सवाल सबसे पहले ये खड़ा हो गया है, कि कल चिराग पासवान, चिराग प पासवान और नितियस कुमार दोनों के बीच में 36 का अकड़ा है, कैसे आप मनाएंगे, जीतन राम मांजी को एक तरह से अपशब्द नहीं बलकि अगर ठेट दियातिवासा में कहें, तो गालिया तक दी गई नितियस कुमार के दौरा, कैसे आप मनाएंगे, उपेंदर कु कुस्वा, नितियस कुमार को कोस्ते कोस्ते और नितियस कुमार के खिलाफ ना जाने क्या क्या बोलते बोलते, अलग हुए और अलग होकर के पार्टी मनाई और नितियस कुमार और उपेंदर कुस्वा के बीच में, आज किस तरह का आकड़ा है, कोई क्या कह सकता है, तो प्रवाल ये है कि सीटों में कैसे बटवारा होगा क्योंकि ये अब हम ये बात करें कि नहीं वो 15-20 दिन की बाद की बात है या और 25 दिन बाद की बात है या एक महीने दो महीने बाद में प्रिस्टितियां पैदा होगी बिलकुल नहीं जब ये बटवारा हुआ जब ये सोधा हुआ तभी तब सब कुछ स्ते कर लिया गया होगा कि छिराग पासवान उनको कैसे मनाएंगे क्योंकि कल जो सपत हुई है उसमें समराठ चोधरी और विजेश सिना बीजेपी की तरफ से डिप्टी सियम मन गए आठ मंत्रियों को भी सपत दिलवाई गई और जितन राम मांजी के चार विधायक हैं दो को अपने कोटे से मांग रहे हैं उनको भी दो देना है तो ये सवाल है कि अब चिराग पासवान उनके पास विधायक नहीं लेकिन चिराग पासवान क्या करेंगे वो जायसी बात है वो लोग सवा के अंदर दावेदारी ठोकेंगे और कल चिराग पासवान जेपी नडडा के ठीक बगल में बैठे हुए थे तो बहुत कुछ संकेत है एक तरफ जो है नितीस कुमार और एक तरफ चिराग पासवान और नितीस कुमार और चिराग पासवान 2020 के लोग सवा चुनाओ को याद कर लीजी नितीस कुमार और चिराग पासवान के बीच में जो बात्चीत चली और उसके बाद में कभी बात्चीत ही नहीं हुई तो ये सवाल है कि कैसे जो है वो इन सारी चीजों को बीजेपी एक जुट करेगी एक प्लेटफोर्म पर लेकर करके आएगी ये और तीसरी बड़ी बात नितिसकुमार खुद गिर गए है समाजी के मुद्दे के ओपर नितिसकुमार गिर गए है और कैसे गिरें जरा समझी इस बात को लेकि बिहार के अंदर जाती जर्णना हुई और फिर उसके बाद में सब ने इस मुद्दे को पकड़ा कैच किया कॉंग्रेस ने जहें जहें पर इस मुद्दे को कैच किया चुनावी मुद्दा बनाया कि जहाँ पर हमारी सरकार है वहाँ पर हम जाती जर्णना कराएंगे और जहाँ पर सरकार आएगी वहाँ पर कराएंगे अब सवाल ये है कि जो सरकार अभी केंदर में बैठी हुई है और जब पूरी विपक्ष की तमाम पार्टिया चाहिए वह अखले से आदा हो warm चाहिए वो जाहिए कोंग्रेस पार्टी हो चाहिए और छेत्रियार अन्य पार्टीया हो चाहिए दक्षिन भारत की पार्टीYah हो जब सब बात कर रहे हैं जाती जंगरना होनी चाहिए और नरेंदर मोदी जो की केंदर की सत्ता में बैठे वे है तो सवाल ये पूछा जाएगा कि नितीज कुमार अब इस मुद्दे पर क्या बोलेंगे जब जाती जंगरना का मुद्दा लोगों के बीच में आएगा जब जाती जंगरना का मुद्दा जब चुनावी भाशनों में उच्छाला जाएगा कि देखिए हमने पहली बार 17 साल की सरकार में 17 महिने के अंदर 17 साल की सरकार बीजे पी की ए और एंडी ये इसकी नितिस कुमार की रही लेकिन वो काम नहीं हो पाए जो काम हमने 17 महीने में कर दिये और तेजस्वी आदाव ने कली इन सारी जोगा जिकर किया तेजस्वी आदाव ने कहा कि जो कामी 17 साल में नहीं कर पाए हमने 17 महीने में कर दिये और तेजस्वी आदाव अभी जो कूल वाए के तूर पर दिख रहे हैं ये लोगों को हैरान कर रहा है प्रिशान कर रहा है कि इतने शांत कैसे हैं कुछ तो उल्टा सीधा बोलना चाहिए था जिससे बीजेपी को या जेडियो को कुछ मदद मिल जाती काउंटर मिल जाता और फिर उसके बाद में उस पर अटेक किया जाता लेकिन वो तो कह रहे हैं पहली लाइन में कि हमारे आधरनिये थे, आधरनिये हैं और आधरनिये रहेंगे वो हमारे अभिवावक है मैं कभी उनके परती जो है द्वेस नहीं रखूंगा ये कल का तेजस्वी आदव का स्टेटमेंट है मैंने कल भी आपको सुनाया था तो अब सवाल ये है कि तेजस्वी आदव को क्या जवाब देंगे नितीज कुमार जब वो मंचों से पूछेंगे कि क्या आपकी नरेंदर मोदी जी के साथ में बातचीत हुई है जाती जिंगनना को लेकर के फिर OPS का मुद्दा उसको लेकर के और तमान तरह की मुद्दे क्योंकि नितीज कुमार अगर इधर रहते तो ओपोजिशन के तोर पर केवल BJP रहती और केवल BJP के उपर अटेक होता जजस्वी आदव का लालू परसाद आदव का नितीज कुमार का और देखिए आप जो है वो कितनी बड़ी गलती कर रहे हैं नरेंदर मोदी की उपर अगर आए हम गुम करके तो नरेंदर मोदी कितनी बड़ी गलती कर रहे हैं पहले महराश्टर के अंदर किया आप इतने दुस्मन क्यों बनाते जा रहे हैं इतने लोगों को जो है वो आप सिंपती क्यों देते जा रहे हैं और ये आपके लिए क्या नुक्सान दे नहीं होगा निश्यत तोर पर होगा आपने महराष्ट्रा में क्या किया आपने महराष्ट्रा में सिवसेना की सरकार गिरा दी और सिवसेना की पार्टी ही तोड़ दी फिर सिवसेना भी उनको दे दी, सरकार भी उनको दे दी तो क्या उद्दव ठाकरे को इसका फाइदा नहीं होगा और क्या उद्दव ठाकरे इस बात को लेकर के लोगों के बीच में जब जाएंगे तो लोग उनको वोट नहीं करेंगे क्या जब आपका घर तोड़ा गया है और आप बाहर खड़े हो करके गली में कह रहें कि देखो मेरा घर तोड़ दिया मेरे घर पर कबजा कर लिया और मुझे सड़क पर बैठा दिया तो क्या सड़क पर चलती वी जनता आपकी बात को नहीं सुनेगी क्या सड़क पर चलती वी जनता वो ये जिकर नहीं करेगी कि हाँ बात तो सही है सडक पर चलती वी जंता वो पत्थर मार करके, लाखी मार करके, दबदबा दिखा करके, उनका घर खाली करवा करके नहीं दे सकती है लेकिन सडक की जंता वोट के तोर पर जरूर एक नया घर बना करके दे सकती है तो सीवसियना के साथ में आपने यही किया फिर उसके बाद में सर्थपवार के साथ में आपने यही किया सर्थपवार को तो आप क्या कुछ कहते रहे हैं राजनिती उन से सीखी, उनली पगड़ करके सीखी यह किसके बयान रहे हैं तो यही सारा काम अपने सर्थ पवार के साथ किया और सर्थ पवार के बाद में आज यही काम अपने लालू परशाद यादव के साथ कर दिया और लालू परशाद यादव अभीता किस पिच्चर में नहीं आये है यह जो सरकार गिरी है, सरकार बनी है इस पिच्चर के अंदर लालू परशाद यादाओ नहीं आए है जब लालू परशाद यादाओ इस पिच्चर में आएंगे तब ये पिच्चर और साफ हो जाएगी ये पिच्चर और किलियर हो जाएगी और तब जाकर किछीजे कुछ और बेतर डंग से समझ में आएंगी कि हाँ ये जितना आसान समझा जा रहा था वो इतना आसान नहीं है और तीसरी बड़ी बात ये है कि नितियस कुमार को लेकर कि लोग बिहार के मैं देख रहा हूँ बात कर रहा हूँ लगारतार मैं यहाँ पर हूँ तो मैं बात कर रहा हूँ तो लोग कह रहें कि यार ये क्या कर दिया है मतलों लोग अभी सच में इस से प्रिशान दिखाई दे रहे हैं सच में लोग कह रहें कि नहीं ये अटपटा हो गया है जो पड़ा लिखा युवा है वो कह रहा है कि बाहर कहीं पर बात करेंगे तो नितीष के नाम पर हमें गालिया मिलेंगे लोग कहेंगे कि अरे तुम वही नितीष कुमार बार बार पल्टूराम पल्टूराम तो पल्टूराम पल्टूराम कहकर के लोग हमें गालिया देंगे और एक बड़ा डर भी है लोगों में युवाओं में एक बड़ा डर है और वो बड़ा डर ये है जिसका कल मैंने जिकर भी किया लोग मुझे से ओंदा कैमरा आकर के इस बात को कह रहे थे और मैंने वो कल दिखाई भी आपको तस्विरे ओंदा कैमरा लोग इस बात को कह रहे हैं कि ये जो नई सरकार आई है क्या पुरानी जो भरतिया निकाली गई है या पुरानी जो भरतिया भरति परकिरिया चल रही है उसमें अडंगा नहीं लगाएगी और जो पुरानी भरतिया परकिरिया चल रही है क्या उनको न्युक्तिया मिल जाएंगी ये बड़ा सवाल है ये बड़ा डर है लोगों के अंदर क्योंकि लोग रोजगार के नाम पर यकीन नहीं कर पा रहे है NDA के उपर क्योंकि NDA की तो सरकार रही ही लेकिन आप बताई कि क्या बिहार में रोजगार मिल रहा है ऐसी खबरे दिल्ली तक आपाई दिल्ली तक ये आता रहा कि छटपुजा में ट्रेन पर इतनी भारी भीड है तो ये सब कुछ क्यों होता रहा क्योंकि बिहार की जनता रुजगार के लिए बाहर भागती रही और वो फिर अपने तेवारों पर जब घर आते हैं तो सरकारें जो हैं वो ट्रेनों का इंत्जाम तक नहीं कर पाती है एक दिन के लिए उन बिहार के लोगों को नहीं समाल पाती है जो बिहार के लोग 365 दिन बिहार से बाहर रह करके कमाते हैं और बिहार में पैसा बेजते हैं लेकिन बिहार की सरकार एक दिन के लिए उनका इंजामात नहीं कर पाती है कि वो ठीक से आ जाएं और ठीक से वापिश से ले जाएं इतना भी नहीं हो पाता है तो ये सवाल है कि नितीश कुमार से अब जातिये जंगर्णा को लेकरके नरिंदर मोधी के हवाले से सवाल पूझे जाएंगे कि आप ये बताईए कि नरेंदर मोदी को आप क्या कहेंगे जाती जंगनना के मुद्दे पर आरक्षन के मुद्दे पर जो काम यहाँ पर सरकार में हो रहा था महागटबंदन की सरकार में हो रहा था क्या वो काम आप बीजेपी से करवा पाएंगे तो यह सवाल है और नितीश कुमार अब एक तरह से उनकी जो है वो जो राजनेती थी या उनका जो वोट था वो पहले सी आप देखी ग्राफ कितना नीचे गिर गिया है इस बार के चुनाओं में तीसरी पार्टी रहें वो पहले नमबर पर RJD दूसरे पर BJP और तीसरे नमबर पर तीसरे नमबर पर जो है वो इनकी पार्टी अब ऐसे में हो सकता कि अगले चुनाओं में ये और 15-20 सीटों की पार्टी बन करके रह जाएं कि 15-20 सीटे केवल इनकी आई और उसके बाद में BJP जब तक इनको रखेगी तब तक जरूरत है लेकिन अगर 15-20 सीट आई तो BJP हो सकता है तभी अपना मुख्यमंत्री बैठा दे और लोग तो ये भी कह रहे हैं कि चार महिने के लिए तो कहीं मंगनी नहीं हुई है चार महिने के लिए और चार महिने के लिए मंगनी रहेगी और उसके बाद में फिर रिस्ता तोड़ करके और नया दूला बैठा दिया जाएगा ये भी एक सवाल जो है लोग पूछ रहे हैं ये भी बिहार में पटना में लोगों का जो है चर्चा का विश्य बना हुआ है कि केवल चार महिने के लिए ये तो सरकार में नहीं है जैसे लोग समाच चुनाव हुए और उसके बाद में खेल खतम या फिर जो नई सरकार बनेगी तो नई सरकार में फिर जो है वो नितिस कुमार अपने आपको कमफर्ट करने के लिए कि कहीं उन पर जैसे अब बीजेपी के उपर आरोप लगते हैं कि सीब्याई, इडी और तमाम तरीके से लोगों को घिरना का काम करती है तो कहीं उसी लहजे में अगर नई सरकार भी काम करने लग गई तो नितिस कुमार को कहीं एडी सीब्याई का डर तो नहीं सताने लगा है मैं खुल करके इस बात को कहता रहा कि बीजेपी अभी तक एडी सीब्याई का IT का नितीज कुमार के उपर कम से कम कोई सिकंजा नहीं कस पाई थी लेकिन क्या ये सब कुछ पहले से तै था कई पोश्टर कल बिहार में लगे और वो पोश्टर बिहार में लगे तो लोग पूछने लगे कि इतने जल्दी ये पोश्टर कैसे तयार हो गए क्या इसकी पठकता इसकी स्क्रिप्ट वो बहुत पहले से तै थी सुब दोपैर में जो है वो इस्तिफा देने के लिए जाते हैं शाम को सपत होती है और इस बीच में जब वो खाना खाने के लिए गए थे राजपाल के साथ में और तमाम विधायकों के साथ में तभी पोस्टर लग गए तो यह सवाल पूछा जा रहा है यह सवाल लोग कर रहे हैं कि आखिरकार नितीज कुमार और बीजेपी के बीच में क्या बहुत पहले से खिचडी चल रही थी और क्या आरजेडी को भी इस बात का इल्म था आरजेडी को भी इस बात का पता था कि सब कुछ होने वाला है और इसलिए तिजस्वी आदव वो ताबड तोर तरीके से काम कर रहे थे ताबड तोर तरीके से नोक्रिया देने का काम कर रहे थे आरक्षन या जाती जन्गनना यानि जो उनके पॉइंट है उनके मुद्धे हैं कल तेजस्वी ने इस बात को जोर दे करके कहा कि हमने 17 महीने के अंदर जो कर दिया वो 17 साल के अंदर ही सरकार नहीं कर पाई और मुख्यमंत्री चुनाव के अंदर और मैं तो यहीं पर था जब विदान साब चुनाव चल रहे थे ग्राउंड रिकोर्टिंग उसक्त मैं आपको दिखा रहा था और उस वक्त तेजस्वी आदाओ के एक हेलिकोप्टर के पीछे 32 हेलिकोप्टर जो है घूम रहे हैं लेकिन कैसे सब कुछ हुआ किस तरह से हुआ और फिर उसके बाद में नितीज कुमार मंच पर खड़े हो करके कहते थे कि यह पैसा कहा से लाएगा दसलाख रोजगार की बात तेजस्वी आदों की तरफ से कही गई कि दसलाख रोजगार देंगे तो नितीस कुमार की तरफ से बार-बार मंच पर खड़े हो करके कहा जाता था कि पैसा कहां से लाएगा और अगर दसलाख लोगों को रुजगार देना संभाव है दसलाख लोगों को रुजगार आप दे सकते हो तो बाकी के लोगों को क्यों नहीं दे रहे हो यानि इस तरह की बातों का जिकर नितीस कुमार के द्वारा किया गया लेकिन कल तेजस्वी ने इस बात का जवाब दिया कल तेजस्वी आदव ने इस बात का जवाब देते हुए कहा कि देखिए हमको पूछा जाता था कि पैसा कहां से लेकर के आएगा और हमी ने जब सरकार में आए उससे पहले बीजेपी नोक्रिया नहीं निकाल पाई और जब हम सरकार में आए जब बीजेपी बाहर हुई जब नितीज हमारे साथ आए तो नितीज कुमार जी के हाथों ही हमने न्युक्तिया पत्र दिलवाए नितीज कुमार जही से ही हमने गोशना करवाई तो जब हमने करवाया तब हुआ तो यह सारे चीजे जब एक-एक करके लोगों के बीच में पहुँचेंगी तो फिर आप बताईए कि लोगों के उपर इसका क्या परभाव पड़ेगा और अगर बीजेपी अकेले होकर के लड़ती तो जिस तरह से समराठ चोधरी और तमाम लोग और समराठ चोधरी अपनी मुरेठा अपनी पगड़ी का जो जिकर करते हैं तो कहीं बीजेपी का एक वोट मेंग के सब कुछ तयार हो रहा था और अमिच्छा को आप याद करिए अमिच्छा कह करके गए थे कि दरवाजे बंद है तो यादि बीजेपी मान करके चल रही थी कि अब नितीज कुमार के साथ नहीं जाना है अब नितीज कुमार बहुत हो चुका अब ज्यादा कुछ बचा नहीं है और नितीज कुमार अगर पलट करके दोबारा फिर से इध हो गया तो सवाल ये है कि नितीज कुमार के नाम पर जो तैव हुआ है ये क्या ये बीजेपी को तगड़ा जटका नहीं देने वाला है क्या नितीज कुमार के आने से बीजेपी को फाइदा कम और नुक्सान जादा होने के आसार बन गए है अब होगा क्या ये तो वक्त बता या कि आप क्या सोंचते है निचे कमेंट बुक्स में अपनी राय लिक करके जरूर बताईए इस वीडियो को खूब शेर कीजिए लोगों तक पहुंचाईए और इसी तरह के तमाम ख़बरों के लिए अगर ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पर हमारे पेस को लाइक कीजिए फोलो कीजिए और इस खबर को शेर कीजिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद